Hello all and welcome back to modern history series. So इस मॉडर्न हिस्ट्री की सीरीज़ में हम लोग लास्ट क्लास में देखे हुए थे कि किस तरीके से यूरोपियन कंपनीज आए थे, पोर्चुगीज़ ने किस तरीके से इंडिया में आए, कैसे रास्ते खोजे गए, किस तरीके से पोर्चुगीज़ पावर ने ब्लू ओशन पॉलिसी लेकर के आए और बाकी भारतीयों को विवश कर दिए कि उन्हें भी ये टैक्स को देने के बाद ही आगे बढ़ सकते हैं। तो पोर्चुगीज़ की पावर भी स्ट्रॉन्ग होती आ रही थी और लगभग सौ सालों तक वो इंडिया पे एक तरीके से ट्रेड किए थे। गोवा को इन्होंने कैप्चर कर रखा था और गोवा को इन्होंने अपनी कैपिटल बना रखी थी और एंड टाइम तक गोवा को ये छोड़े नहीं थे। इसके अलावा पोर्चुगीज़ की पावर काफ़ी स्ट्रांग हो रही थी फिर, लेकिन एक समय के बाद में इनकी पोर्चुगीज़ की पावर वीक पड़ गई थी और वीक पड़ने के बाद अल्टीमेटली बाकी जो पावर्स थी, बाकी जो कंपनीज थी वो भी इंडिया I और इस तरीके से पोर्चुगीज़ का डिक्लाइन हो गया था। पोर्चुगीज़ के बाद में हमें कुछ और भी कंपनीज़ के बारे में पढ़ना है, कुछ और भी यूरोपियन कंपनीज़ को देखना है, जैसे कि आपकी Dutch, डेनमार्क, British, French. तो फिर देखते हैं फटाफट कि क्या कुछ हम लोग कवर कर सकते हैं। इन सारे कंपनी को कवर करने के बाद में फिर हम लोग देखेंगे कर्नाटिक वॉर के बारे में कि आखिर में क्या कर्नाटिक वॉर था, किस तरीके से हुआ और क्यों हुआ, और इसने, इस कर्नाटिक वॉर ने किस तरीके से इंडिया की पॉलिटी को पूरी तरीके से बदल दिया है। अगर हम लोग पूरी हिस्ट्री को देखेंगे तो देखिए हमारी इंडिया पे एक तरीके से कह लीजिए शुरुआत जो थी, जो पावर की प्ले कार्ड है वो स्टार्ट हुई थी कर्नाटक से ही। इसी तरीके से बंगाल में, पंजाब में, राजपूतों के साथ में, मराठाओं के साथ में, निज़ाम के साथ में, अवध के साथ में और लगभग लगभग पूरे इंडिया में ही British ने सेम इसी टाइप का प्ले कार्ड गेम प्ले किया था और अल्टीमेटली पूरा का पूरा जो इंडिया है वो British के पोजीशन में आ गया था, British की कॉलोनी बन गई थी। तो ये पूरी चीज़ें हम लोग बेसिकली वन बाय वन करके चीज़ों को डिस्कस करेंगे, समझेंगे, देखेंगे। फिलहाल जरा देखते हैं सबसे पहले अराइवल्स ऑफ Dutch के बारे में। तो Dutch के बारे में अगर बात किया जाए तो ये लोग 1596 के दौरान में निकले थे और ये इंडिया नहीं आए थे, ये लोग गए थे इंडोनेशिया। एंड ऑफ सेवनटीन्थ नहीं, एक्चुअली ये सिक्सटीन्थ सेंचुरी है, this is actually sixteenth century. Sixteenth century के दौरान में स्पेन और पोर्चुगल की जो पावर थी वो डिटोरेट हो रही थी और एक नया पावर राइज कर गया था, that is the Dutch. Dutch ने किया क्या कि जिस तरीके से पोर्चुगीज़ पावर जो है वो इंडिया से सामान लेकर के आते थे और लिस्बन में रखते थे। Lisbon is basically the capital of Portuguese. तो ये लिस्बन में सामान को रखते थे और फिर वहाँ से जो Dutch है सामान को उठाते थे लिस्बन से और पूरे यूरोप में ये ट्रेड करते थे।
एक तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि जो पोर्चुगीज़ है वो होलसेलर है और जो Dutch है वो रिटेलर है, और रिटेलर भी तो सीधी सी बात है कुछ ना कुछ तो कमाते ही हैं। तो ये दोनों काम कर रहे थे। लेकिन Dutch को एक बात ये समझ में आ चुकी थी कि देखो ऐसा है कि अरेबियन पावर भी जो थी वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट लगाती थी और जो पोर्चुगीज़ है वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट लगा ही रहे हैं, और अगर अरेबियन जितना नहीं लगा रहे हैं तो भी कुछ तो लगा ही रहे हैं। और अगर हम अपना, अपने आप डायरेक्टली अगर इंडिया या फिर ईस्ट के साथ में डील करेंगे तो ऑब्वियसली हम लोग भी ज़्यादा प्रॉफिट कमाएंगे। जिस तरीके से पोर्चुगीज़ दिन ब दिन लाखों लाख रुपए निकाल रहे हैं, वैसे ही हम भी लोग निकाल लेंगे। और इस कारण से Dutch ने क्या है फिर ट्रेड किया, लेकिन उन्होंने बहुत ही इंटेलिजेंटली स्ट्रैटेजी बनाई। इन्होंने कहा कि देखो ऐसा है, अगर हमें बाहर जाना है तो हमें दो पावर स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, एक पावर है फाइनेंशियल पावर और दूसरी पावर है मिलिट्री पावर। तो इन दोनों लोगों ने बेसिकली डिफेंस और इन जो आपका फाइनेंस है इन दोनों पर इन्होंने काम किया। तो जो भी चीज़ें हुई डिफेंस में हैविली इन्वेस्ट की गई थी। डिफेंस का मतलब नेवल पावर को अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट दिया गया था, और फाइनेंशियल पावर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उन्होंने बैंक स्टैब्लिश किए थे। बैंक स्टैब्लिश करने में 1609 में इन्होंने एक्सचेंज बैंक खोला था और 1614 में इन्होंने क्रेडिट बैंक ओपन किया था। स्ट्रॉन्ग पोजीशन कर लिया और फाइनेंशियल पावर भी स्ट्रॉन्ग कर लिया। सीधी सी बात है, अब कारवां आगे बढ़ने का समय आ गया था। तो इंस्टेड ऑफ इंडिया Dutch जो है वो इंडोनेशिया के साइड में गए, सुमात्रा के साइड में गए, क्योंकि यहाँ पर हाई क्वालिटी ऑफ स्पाइसेस था। इनका काम था ट्रेड करना, और ये अंतिम समय तक ट्रेड ही केवल और केवल करते रहे। British ने धूर्तपना किया लेकिन Dutch ने नहीं किया। Dutch जो है वो ट्रेड ही करते रहे, सीधे साधे बेचारे थे। इन्होंने देखा इंडिया से ज़्यादा अच्छा क्वालिटी इंडोनेशिया में है, तो चलो भाई इंडोनेशिया चलते हैं। तो ये क्या है, बेसिकली इंडोनेशिया निकल गए थे। इस समय जो Dutch का जो लीडर था, बेसिकली जो कमांडर बोल सकते हैं, वो था हाउटमैन। नाम था इसका कॉर्नेलिस दे हाउटमैन। हाउटमैन नाम याद रखिएगा आप लोग। ये अब क्या है कि जो Dutch की पार्लियामेंट थी, चूंकि बाहर जाना था, नया लॉ बनाना था, नई चीज़ें आ रही थी, तो हर एक कंट्री को पहले एक लॉ पास करना होता है कि बाहर अगर जाएगा बंदा तो उसके लिए किस तरीके के नियम कानून वगैरह लागू होंगे। तो इस कारण से Dutch की जो पार्लियामेंट है उसने 1602 में एक ट्रेड ऑर्डर पा-, पास किया था 21 ईयर्स के लिए, और इस तरीके से Dutch ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो एग्जिस्टेंस में आ गई। Dutch ने सबसे पहले जो टारगेट किया वो मालाबार और सूरत को टारगेट किया, और यहाँ पर जो साहब थे जो बेसिकली ले करके आए थे उनका नाम था वॉल्टर हेग। कोशिश तो किया लेकिन ये बेचारे फेल हो गए। फेल होने के बाद क्या है, इन्होंने 1605 में मसूलीपट्टनम में अपनी एक फैक्ट्री बनाई। अच्छा, मसूलीपट्टनम जो है वो हमेशा आपको न्यूज़ मिलेगा, न्यूज़ इन द सेंस कि हमेशा आपको हिस्ट्री में मिलेगा। मसूलीपट्टनम का जो एरिया है ये एक्चुअली गोलकोंडा के एरिया के गोलकोंडा के एरिया में आता था। और यहाँ के जो रूलर थे, यहाँ के जो बेसिकली एम्परर थे, वो हर एक कंपनी को, चाहे वो French हो, British हो या फिर पोर्चुगीज़ हो या फिर आपकी Dutch हो, सबको इन्होंने क्या है अच्छा खासा एरिया दिया था कि आइए भाई ट्रेड करिए, आप लोग अपना अपना ट्रेड करते रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मसूलीपट्टनम में इन्होंने 1605 ईस्वी में अपना एक ट्रेड बना लिया था। बाकी सूरत और सूरत और मालाबार में एक्चुअली क्या है कि British पोजीशन हो गई थी, इस कारण से यहाँ पर ट्रेड जो फैक्ट्री है वो नहीं बन पाई थी। Dutch जो लोग थे वो चुपचाप ट्रेड करते थे, सीधे बच्चे थे, और इस कारण से क्या हुआ कि इनके जो इंडियन रूलर्स हैं उनके साथ में बहुत अच्छा रिलेशन मेंटेन हो गया था और इस कारण से उन्हें अच्छा खासा वीआईपी ट्रीटमेंट भी मिलता था। अब इन्होंने क्या है लाइन से फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश करना शुरू कर दिया, जैसे कि 1605 में मसूलीपट्टनम में, 1610 में पुलिकट में, फिर सूरत में, फिर विमलीपट्टनम में, फिर करैकल में, फिर चिंसुरा में, फिर आपकी कासिम बाजार, पटना, बालासोर, नागपट्टनम, गोलकोंडा, कोचीन, पिपली, इन सब जगहों पर इन्होंने अपनी अपनी फैक्ट्री लगा ली। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक तो कहाँ पर फैक्ट्री है और दूसरा ये फैक्ट्री है कहाँ पर। जैसे कि अगर मसूलीपट्टनम के बारे में बात करें तो आंध्र प्रदेश के एरिया में आती है, पुलिकट जो है वो अगेन आंध्रा और उड़ीसा के बॉर्डर पे आती है। सूरत के बारे में आप लोग को पता ही है कि गुजरात के एरिया में आती है। विमलीपट्टनम अगेन जो है आंध्र प्रदेश में आती है। करैकल आप लोगों को पता ही है पौंडीचेरी की टेरिटरी बन गई थी। चिंसुरा ये बंगाल के एरिया में है। कासिम बाजार, पटना, बालासोर ये सब के सब उस समय के बंगाल में आते थे। हालांकि आज तो ये डिवाइड हो गया है, लेकिन फिर भी उस समय के बंगाल में आते थे। नागपट्टनम अगेन आपका आंध्रा, गोलकोंडा कर्नाटक के पास का एरिया होता था। कोचिन पता ही है आप लोगों को, और पिपली जो है ये भी बंगाल के एरिया में आता था। एक चीज़ और यहाँ ध्यान रखिएगा, जो मसूलीपट्टनम का एरिया था, जो मसूलीपट्टनम की पोर्ट, जो पोर्ट थी, जो यहाँ की फैक्ट्री थी, वहाँ पर इन्होंने फोर्टिफिकेशन करा रखा था और इस फोर्ट का नाम बनाया गया था गेरेल्डिया फोर्ट। ठीक है, नाम ये भी याद रखिएगा, Prelims Examination में पूछा जा सकता है। कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में अगर बात किया जाए तो जो Dutch थे इन लोगों ने ईस्ट और वेस्ट दोनों से ही ट्रेड किया था, तो ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा कि इन्होंने Dutch ने ईस्ट वेस्ट दोनों से ट्रेड किया है। इसके अलावा कॉटन का जो ट्रेड किया जाता था बेसिकली तमिलनाडु में, वो दो एरिया काफ़ी ज़्यादा फेमस है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके Prelims Examination के लिए। नाम है सदरसपट्टनम और द्रासपट्टनम। इसी तरीके से जो इंडिगो के लिए ट्रेड किया जाता था वहाँ पे भी दो एरियाज थे, क्या नाम था, नागबाशे एंड पालकोल्लू। तो ये दोनों भी एरिया ध्यान रखिएगा। Dutch कंपनी देखिए अपने आप में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल इसलिए भी थी क्योंकि इन्होंने क्या अच्छा खासा प्रॉफिट दिया था अपने इन्वेस्टर्स को, और इन्वेस्टर्स रहेंगे, सीधी सी बात है कि अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा तो वो लोग और इन्वेस्ट करेंगे, ट्रस्ट बिल्डअप होगा, चीज़ें आगे अच्छे से बढ़ते जाएंगी।
लेकिन हर चीज़ का अपना एंड होता है और इसी तरीके से Dutch की जो पावर है ये भी डिक्लाइन हो गई थी। डिक्लाइन होने के पीछे देखिए लोकल रीजंस थे। जो मुगल एम्परर थे, मुगल किंग थे उस समय के, जो फर्रुख सियर थे, इन्होंने क्या है British को कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज दे दिया था। एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलने के कारण सीधी सी बात है कंपटीशन जो है वो बायस्ड हो जाएगा और इस बायसनेस के कारण अल्टीमेटली जो British पोजीशन हो गई थी इंडिया में, उस कारण से Dutch पावर को पूरी तरीके से बाहर कर दिया गया था। अल्टीमेटली चिनसुरा में दोनों पावर, जो British पावर है Dutch पावर है, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में आ गई और यहीं पर दोनों के बीच में वॉर हो गया। इस वॉर को बोलते हैं 1759 का बैटल ऑफ बेदरा या फिर बैटल ऑफ चिनसुरा। सेवन ईयर का वॉर था और अल्टीमेटली यहाँ से जो Dutch पावर थी वो इंडिया छोड़ करके पूरी तरीके से चली गई इंडोनेशिया में। उन्होंने कहा वहाँ पे हमारा स्पाइसेस भी है, वहाँ पे शांति भी है, वहाँ पे हम अपना अच्छा खासा ट्रेड भी कर लेंगे। तो इंडिया को छोड़ करके अल्टीमेटली Dutch पावर भी निकल गई थी 1759 तक। 1759 यानी कि 1757 में आपको बक्सर का, सॉरी प्लासी का वॉर देख चुके हैं, बैटल ऑफ प्लासी हो गया है। 1764 में आगे जाकर के बक्सर का वॉर हो जाएगा और इस तरीके से British पोजीशन एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में अब आ जाएगी। तो ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हैं किस तरीके से Dutch पावर जस्ट स्किप हुई है और British ने अपना पोजीशन इंडिया में स्ट्रॉन्ग कर लिया है। अब हम लोग जरा पढ़ते हैं British के बारे में कि British की चीज़ें क्या हैं। तो British का जो अराइवल हुआ था वो था 1599 के दौरान में। कुछ बुक्स में हालांकि 1597 भी मिलता है, तो ठीक है, दोनों ही आप ध्यान रखिएगा, 1597 या फिर 1599, सच कोई इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर जो सबसे पहला बंदा आया था उसका नाम था John Milton Hawke. John Milton Hawke जो साहब आए थे, ये थोड़े कह लीजिए कि बहुत ही बोल्ड किस्म के आदमी थे और बड़े डेयरिंग थे। ये जो है बाई लैंड आए थे इंडिया, इनको कोई डर वर नहीं था। और आते ही उन्होंने क्या है पोर्चुगीज़ के साथ में एक वॉर भी लड़ा था और वो था आर्मेडा शिप का वॉर। यहाँ पर जो हॉक साहब हैं, that is the John Milton Hawke, इन्होंने हरा भी दिया था पोर्चुगीज़ को। अब सीधी सी बात है, अगर पोर्चुगीज़ हारेंगे तो आप खोज में रहेंगे ही रहेंगे कि British मिले उनको, फिर जो है हिसाब किताब बराबर किया जाए। तो British जो है वो अल्टीमेटली 1599 में इंथुजियास्टिक हुए कि चलो भाई चलते हैं और बाकी लोग भी दुनिया जो है इंडिया में ट्रेड कर रही है तो चलो हम भी लोग चलते हैं और वहाँ पर ट्रेड करते हैं। और as part of the result 270 traders जो है वो अल्टीमेटली क्वीन एलिजाबेथ के पास में जाते हैं और कहते हैं कि यार हमें भी जो है वो ट्रेड करना है। ट्रेड करने के दौरान में क्वीन एलिजाबेथ जो होती है खुद वो एक इन्वेस्टर या खुद एक पार्टी बन जाती है, स्टेक्स ले लेती हैं और कंपनी में इनकी भी शेयर होल्डिंग आ जाती है। अब कंपनी का नाम देखिए काफ़ी बड़ा सा नाम है, that is Governor and Company of Merchant London Trading to East Indies, ये कंपनी का नाम है। कंपनी में क्वीन जो थी वो शेयर होल्डर थी और अल्टीमेटली 15 इयर्स का एक चार्टर एक्ट पास कर दिया जाता है कि चलो ठीक है आप जाइए, आप ट्रेड करिए, 15 साल बाद जो है मिलेंगे।
तो कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थे उसमें कुछ 26 मेंबर्स थे। 26 मेंबर में सीधी सी बात है एक डायरेक्टर होंगे और बाकी जो है बोर्ड मेंबर होते हैं। नंबर याद रखना ऐसा कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, तो फिर स्किप कर सकते हैं आप। कंपनी जो होती है सबसे पहले इंडोनेशिया गई थी। सिंपल रीज़न था उसके पीछे कि जो पोर्चुगीज़ थे वो आर्मेडा वॉर के बाद में ब्रिटिशर्स को खोज रहे थे कि जब मिले तब इनको फिर जो है हिसाब किताब बराबर किया जाए। तो इन लोगों ने क्या है कि जब आए इंडोनेशिया में सबसे पहले आए और यहाँ पर पहले अपने आप को स्ट्रॉन्ग किया। स्ट्रॉन्ग करने के बाद फिर अल्टीमेटली 1604 में यहाँ पर इंडिया में आए और अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स ने जो हॉर्मस का बेसिकली, अ, कोस्ट है, हार्मस कोस्ट है, पोर्चुगीज से इन्होंने फिर कैप्चर कर लिया। 1608 में इन्होंने सूरत को भी कैप्चर कर लिया और अपनी फैक्ट्री इलीगली बना ली थी। इलीगल वाली चीज़ को लीगल बनाने के लिए ऑब्वियस सी बात है यहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी। इसी बीच हुआ क्या कि जो एलिजाबेथ थी वो उनकी मृत्यु हो गई, वो डेथ हो गई और अल्टीमेटली जो जेम्स वन थे बेसिकली वो राजा बन जाते हैं। इधर क्या हुआ, 1608 से 9 के बीच में कैप्टन हॉकिंस को भेजा जाता है कि भाई देखो ऐसा है, सूरत वाली जो फैक्ट्री बनाया गया वो तो इलीगल फैक्ट्री है, तो आप जाइए और जहांगीर से इसकी पोजीशन ले लीजिए, मतलब कि इसकी जो है लीगलाइजेशन करा लीजिए। कैप्टन हॉकिंस बंदा जो है बहुत स्मार्ट बंदा रहता है और ये इंग्लिश के साथ साथ जो है टर्की में भी काफ़ी फ्लुएंट रहता है। अब जहांगीर के दरबार में जाते हैं और टर्किश में बात करना शुरू करते हैं तो जहांगीर को अपना भाईपना दिख जाता है। तो जहांगीर बहुत खुश हो जाते हैं और इस तरीके से कैप्टन हॉकिन को फुल परमिशन देते हैं कि जाओ भाई तुमको जो करना है वो करो, सूरत में फैक्ट्री स्टैब्लिश करनी है, you can do that, कुछ भी इसमें इधर उधर की बातें इन्होंने नहीं की। साथ ही साथ में जहांगीर को इन्होंने क्या है इंग्लिश खां की एक टाइटल भी दिया। इंग्लिश खां के टाइटल के बाद अल्टीमेटली जब हॉकिंस थे ये वापस आ गए और सूरत में इन्होंने अपनी फैक्ट्री लगा दी। लेकिन इस समय तक जो पोर्चुगीज़ थे उनका प्रेशर बहुत अच्छा खासा बन रखा था ब्रिटिशर के ऊपर में। कारण दो थे, एक कारण था वही इनकी ब्लू वाटर पॉलिसी और दूसरा कारण था कि ये ऑल इंडिया में ट्रेड कर रहे थे। ट्रेड करते हुए इनको अच्छा खासा हंड्रेड ईयर का टाइम हो रखा है। हंड्रेड ईयर का टाइम होने के कारण से ऑब्वियस ही बात है इनकी पोजीशन इंडिया में काफ़ी स्ट्रांग हो चुकी थी। इस स्ट्रांग पोजीशन के कारण इन्होंने क्या है जहांगीर पर दबाव डाला और ये कहा कि ऐसा है जो भी आपने फरमान जारी किया है उसको पहले आप कैंसिल करिए। जहांगीर के पास बहुत ज़्यादा प्रेशर था, इस कारण से क्या हुआ कि अल्टीमेटली इन्हें अपना जो फरमान जारी किए थे, जो भी डिसीजन दिए थे, उसे कैंसिल ही करना पड़ा। लेकिन कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट हार्ट भी था ब्रिटिशर के लिए। लेकिन उधर से ब्रिटिशर भी ये सोच रखे थे कि यार फैक्ट्री बन चुकी है, अब इसमें हम कुछ भी कर नहीं सकते हैं। पोर्चुगीज़ के दबाव डालने पर और जहांगीर के कैंसिल करने के बाद, जहांगीर के फरमान कैंसिल करने के बाद पोर्चुगीज़ ने इलीगलाइजेशन के लिए इनको फैक्ट्री डिस्ट्रॉय करने के लिए बोला गया। लेकिन British भी पहले से ही अपना माइंडसेट कर रखे थे और अल्टीमेटली दोनों के बीच में एट लास्ट वॉर होती है, that is 1611 का बैटल ऑफ स्वाली वॉर। और यहाँ पर British और पोर्चुगीज़ के बीच में वॉर हो जाती है क्योंकि सूरत में इन लोगों ने अपना इलीगल तरीके से पोजीशन कर रखा था।
British के साइड से जो लड़े थे उनका नाम था कैप्टन मिल्डन, नाम याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। 1633 में, 1613 में अल्टीमेटली जो सूरत की फैक्ट्री है वो पूरी तरीके से बन करके फंक्शन में आ चुकी थी। हालांकि अगर पूछा जाए कब बनी थी तो आप 1608 में बोल सकते हैं कि इन्होंने फैक्ट्री बनाई थी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि सूरत में फैक्ट्री सबसे पहले किसने बनाई, तो देखिए अगर सबसे पहले किसने बनाई ये आ जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है ब्रिटिशर आपको लिखना ही पड़ जाएगा। लेकिन अगर एक लीगल वे में पूछा जाए किसने बनाया था तो ऑब्वियस सी बात है आप बता देंगे पोर्चुगीज़ ने बनवाया है। इस बीच में ये जो वॉर वाली कंडीशन चल रही है, इस बीच में ही 1611 में एक ऑलरेडी मसूलीपट्टनम में फैक्ट्री ब्रिटिशर्स ने अपनी लगा दी थी। मसूलीपट्टनम के बारे में हम लोगों ने पोर्चुगीज़ के टाइम पे भी देखा था, हम लोगों ने Dutch के टाइम पर भी देखा था कि मसूलीपट्टनम में लगभग लगभग सब लोग जो है अपनी अपनी फैक्ट्री लगा दे रहे हैं। गोलकोंडा के एरिया में आता है और यहाँ का जो शासक था वो फ्रिक्वेंटली सबको बोल रहा था कि आओ भाई लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। अल्टीमेटली जब ब्रिटिशर और मुगल के बीच में जो ये रिलेशन ख़राब हुए थे, उस रिलेशन को बढ़िया करने के लिए अल्टीमेटली सर थॉमस रो को 1615 में वापस से जहांगीर के कोर्ट में भेजा जाता है। जहांगीर का एक सॉफ्ट हार्ट रहता ही है क्योंकि उन्होंने अपने फरमान को कैंसिल कर दिया था बिकॉज ऑफ द प्रेशर. तो अल्टीमेटली यहाँ पर जब ये थॉमस रो पहुँचता है तो कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट हार्ट के कारण से जहांगीर ने इन्हें अजमेर, मांडो और इलाहाबाद की दीवानी दे देते हैं। दीवानी देने का मतलब कि वहाँ से जाकर रिवेन्यू कलेक्ट वगैरह करेंगे ये। तो कहीं ना कहीं एक पावर दी जा रही है मुगल अंपायर के द्वारा ब्रिटिशर्स को। 1618 में अल्टीमेटली इन्होंने क्या है, कुछ other part of the India में भी अपनी फैक्ट्री एस्टैब्लिश कर ली थी। 1623 तक आते आते इन्होंने सूरत में, भड़ोच में, अहमदाबाद में, मसूलीपट्टनम में और उत्तर प्रदेश में अपनी अपनी फैक्ट्री एस्टैब्लिश कर ली थी। सूरत के उन्होंने अपना हेडक्वार्टर बना लिया था। इसी बीच 1630 ईस्वी के नियर अबाउट में 1630 में एक वॉर ऑफ मैड्रिड हो गया था, जो कि ऑब्वियस सी बात है स्पेन में हुआ है। इन दोनों के बीच में हुआ था, तो किसके बीच में? पोर्चुगीज़ और British के बीच में। यहाँ पर क्या कारण थे, क्या कंडीशंस बनी थी, ये सब हम लोग वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ेंगे। एक्चुअल में जो इसका रीज़न लाई करता है वो रीज़न है अमेरिका की पॉलिटिक्स। अमेरिका में स्पेन और British ये दोनों अगेंस्ट में आ गए थे और अल्टीमेटली उसकी वॉर यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। 1640 तक अगर बात किया जाए तो मद्रास में फैक्ट्री बना बनाई जा चुकी थी और इसको फोर्टिफिकेशन भी कर दिया गया था। इस फोर्ट का नाम भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, सेंट जॉर्ज फोर्ट। 1651 में यहाँ पर एक स्मॉल फोर्स भेजी गई थी ब्रिजमैन के लीडरशिप में, कहाँ पर? कोलकाता में, पटना में और कासिम बाजार में, ताकि यहाँ पर जो है अपना बैक फैक्ट्री लगा सके और अपनी पावर बेसिकली दिखा सके। 1661 में अब पोर्चुगीज़ की पावर तो डिक्लाइन कर चुकी है, तो पोर्चुगीज़ की पावर डिक्लाइन करेगी तो इन्होंने क्या है अपना एक ट्रम्प कार्ड खेला था। उस ट्रम्प कार्ड में क्या हुआ था कि इन्होंने शादी करवा दी थी पोर्चुगीज़ क्वीन की और अल्टीमेटली क्या हुआ था, बॉम्बे को भी गिफ्ट के रूप में दे दिया गया था, जिसको हमारे समाज में डावरी के नाम से जाना जाता है, दहेज के नाम से जाना जाता है। 1668 में क्या हुआ कि चार्ल्स ने, अब चूंकि चार्ल्स जो है उसकी मदर इंडिया जो है वो कंपनी में एक शेयर होल्डर थी, तो शेयर होल्डर नॉमिनेशन तो भाई आगे आ ही जाएगा, तो चार्ल्स भी जो है वो नॉमिनेशन के तौर पर बेसिकली शेयर होल्डर ही बन गए थे। जब ये बॉम्बे पा गए तो बॉम्बे को अल्टीमेटली वापस से कंपनी को लीज पे दे दिया गया कि लो हम क्या करेंगे, लो तुम यहाँ पर जो तुमको करना है वो करो, हमको सिर्फ पैसे से मतलब है। तो चार्ल्स ने अल्टीमेटली जो होता है बॉम्बे को 10 लाख रुपए लीज पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। हालांकि देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ लिखी जरूर है, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी एक्चुअल में अभी है नहीं, अभी भी वो वही बड़ी वाली कंपनी है, ठीक है, अभी भी वही मर्चेंट एंड गवर्नर्स ऑफ जो ब्रिटेन है ईस्ट इंडिया कंपनी, वही वाली कंपनी अभी भी है। ईस्ट इंडिया कंपनी एक्चुअल में अभी बनी नहीं है, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो अलग है। अभी हम लोग थोड़ी देर में इसके बारे में भी बात करेंगे। इसके बाद से 1669 से 77 के बीच में जॉर्ज अंगियार को बोला गया कि भाई ऐसा है कि आपका जो बॉम्बे दिया गया है इसको ज़रा ब्यूटीफाई करो, इसको सुंदर बनाओ। हुआ क्या था कि French ने एक साइड पौंडीचेरी को बहुत एकदम चमका रखा था, उसी तरीके से गोवा को पोर्चुगीज़ ने चमका रखा था। तो इन्होंने भी क्या किया कि अपना बॉम्बे जो है वो चमका दिया, ब्यूटिफिकेशन कर दिया। 1687 में अल्टीमेटली बॉम्बे को फिर हेडक्वार्टर बना दिया गया था उसी बड़ी वाली कंपनी का। 1688 के दौरान में ब्रिटेन में रिवोल्यूशन हो गया, पार्लियामेंट इस्टेब्लिश हो गई थी और यहाँ पर बेसिकली जो किंग है वो बदल गए थे, चार्ल्स की जगह पर दूसरे विलियम आ गए थे। अब विलियम के रानी वही मायो और अल्टीमेटली पार्लियामेंट जो है वो इस्टेब्लिश हो गई थी, एक डेमोक्रेसी आ गई थी। कहने का मतलब ये है डेमोक्रेसी आएगी तो सीधी सी बात है, अभी तक जो एक सिंगल कंपनी चल रही थी क्या वो सिंगल चलेगी? नो, अब वो कई सारी कंपनी में और आ जाएगी। तो बेसिकली दो और कंपनी को परमिशन मिल जाती है कि आप भी जा करके इंडिया में ईस्ट में ट्रेड कर सकते हैं। कंपनी आती है, ट्रेड करती है, लेकिन कंपटीशन होने के कारण से झेल नहीं पाती है। तो इस कारण से होता क्या है कि जो बड़ी वाली कंपनी जो 1600 से ही चल रही थी और जो दो नई कंपनी आई है आपस में मर्ज हो जाती हैं और मर्ज होकर के 1688 में अल्टीमेटली ईस्ट इंडिया कंपनी बनाती हैं। और इस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी का एक तरीके से कह लीजिए कि डेवलपमेंट या फिर इस्टेब्लिशमेंट हो जाता है। 1690 के दौरान में एक बंगाल गवर्नर थे जिसका नाम था इब्राहिम खां। इसने क्या है कि ब्रिटिशर को कहा कि भाई इनवाइट किया कि आइए बंगाल में आप अपनी फैक्ट्री लगाइए, और अल्टीमेटली इन्होंने क्या है कि सूतानाती में जगह दिया गया और वहीं पर फैक्ट्री स्टैब्लिशमेंट किया गया। किसके द्वारा? जॉब चार्नॉक के द्वारा। नाम बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है तो अगेन इसको भी आप स्किप कर सकते हैं, दिस इज नॉट इंपॉर्टेंट. आगे अगर बात किया जाए तो शोभा सेन यहाँ पर 1696 में उसी दौरान में जब इन्होंने सूतानाती को दिया कि लो भाई तुम अपना राज करो, यहीं पर जो भी करना है वो करो, तो शोभा सेन ने बेसिकली रिवोल्ट कर दिया और कहा कि हम तो मुगल अंपायर के अंडर में हैं, आप क्यों ब्रिटिशर को क्यों दे रहे हैं और ब्रिटिशर हमारे ऊपर रूल क्यों करेंगे? तो ब्रिटिशर का काम है ट्रेड करना, आप रूल ही इनको दे दे रहे हो। तो कहीं ना कहीं ये अगेंस्ट में थे, रिवोल्ट किए थे, लेकिन किसी ने इनका सपोर्ट नहीं किया और ब्रिटिशर ने इनको दबा दिया। इनकी कहानी यहीं पर खत्म हो गई। तो एकमात्र अकेले भगत सिंह थे सोलह सौ छियानवे ईस्वी के। अगला जो गवर्नर आता है अजीमुन शान। अजीमुन शान ने British को और एक्स्ट्रा एरिया दिया। इन्होंने कहा कि लो भाई कैलकाटा या हुगली, इसी तरीके से गोविंदपुर और सूतानाती, तीनों को मिला करके अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स ने इसे कोलकाता बना दिया। एक्चुअल में उस समय कैलकाटा के नाम से ही जाना जाता था और यहीं पर एक फोर्टिफिकेशन कर दिया गया था और उस फोर्ट का नाम था फोर्ट विलियम। यहीं पर सिविल सर्विसेज के जो भी एस्पिरेंट्स आते थे, एस्पिरेंट्स इन द सेंस जो ट्रेनी आते थे, उनकी ट्रेनिंग यहीं पर होती थी। इसको जो फर्स्ट प्रेसिडेंट बनाए गए थे उनका नाम था चार्ल्स अय्यर। नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, this name is important, Charles Iyer, ये ध्यान रखना है। आगे अगर बात किया जाए तो अब जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस थे जैसे मद्रास, बॉम्बे और अब कैलकाटा भी ब्रिटिशर के ही अंडर में आ चुका था। तो अब यहाँ से British की जो पोजीशन थी इंडिया में बहुत ही स्ट्रांग हो गई थी। 1686 के दौरान में जब इनकी पोजीशन स्ट्रांग हो गई तो अब ये अपने आप को खुदा समझने लगे थे। और इस चक्कर में हुआ क्या कि औरंगजेब ने जब हज करने के लिए लोगों को भेजा था तो यहाँ पर जो इनके साहब थे जिनका नाम था सर जॉन चाइल्ड, इन्होंने क्या है कि रिस्ट्रिक्ट करना शुरू किया, लोगों को रोकना शुरू किया। औरंगजेब भाई सीधी सी बात है, वो एक धर्मांध बंदा था, रिलीजियस बंदा था। तो इसने क्या है कि औरंगजेब ने कहा कि ऐसा है, थोड़ा सा लिमिट में रहिए, अभी आप बाहर के लोग हैं। और अल्टीमेटली एक अच्छा खासा लेसन जो है वो बच्चे को यानी कि चाइल्ड को यानी कि सर जॉन चाइल्ड को समझा दिया गया था। अब जॉन चाइल्ड बचपना करेंगे, बचपना करेंगे तो फिर पिटाई तो हो ही जाएगी। तो ये काम हुआ था। 1615 के दौरान में, सॉरी 1715 के दौरान में सर जॉन सरमन और उनकी टीम, जिसमें एक डॉक्टर भी थे जिसका नाम था विलियम हैमिल्टन, यह आए इंडिया में। इनका ऑब्जेक्टिव क्या था इंडिया में आने का? इनका ऑब्जेक्टिव था कि बंगाल में एक कॉइन मिंट यानी कि जहां पर सिक्के वगैरह बनाए जाते हैं वो इस्टाब्लिश कर लिया जाए। बंगाल में ये इस्टाब्लिशमेंट करनी थी और बॉम्बे में ऑलरेडी एस्टैब्लिश हो चुकी थी। मतलब बॉम्बे में ब्रिटिशर अपना खुद का कॉइन चला चुके थे, चला रहे थे। तो यहाँ पर बंगाल में भी ये बात कही गई कि चलो यार यहाँ पर भी हमारा ऐसा होना चाहिए। 38 विलेज को जो होता है बंगाल के British मांगना चाहते थे कि रिवेन्यू कलेक्ट करेंगे, उसका बढ़िया डेवलपमेंट करेंगे, ट्रेड में यूज़ करेंगे। तो इस काम के लिए बेसिकली आए थे। लेकिन यहाँ पर जो फर्रुख सियर था, इसका टाइम पीरियड, मतलब मुगल में हम लोग बातें कर रहे हैं, तो जो फर्रुख सियर था टाइम पीरियड जो चल रहा था बीमार रहता था। बीमार रहने के कारण जो इस डॉक्टर थे, ये जो डॉक्टर विलियमसन है, सॉरी डॉक्टर विलियम हैमिल्टन है, इन्होंने फर्रुख सियर का जो भी बीमारी थी उसको दूर कर दिया। फर्रुख सियर हो गया खुश और इसने कहा दिल खोल करके जो तुमको मांगना है वो मांग लो। तो जो ब्रिटिशर थे, सीधी सी बात है, वो ट्रेड ही मांग रहे थे। तो इन्होंने कहा कि चलो भाई ट्रेड दे दो हमें। तो बंगाल से ट्रेड करने के लिए और अपने ये जो ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पर हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, इन ऑब्जेक्टिव को बेसिकली इन्होंने मांगा।
फर्रुख सियर बोला ये तो बहुत ही छोटी सी चीज़ है, आप एक काम करिए, थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड रुपीज़ अगर आप हमें एज अ रेंट अगर देते हैं, एज अ लीज देते हैं, तो आपको बंगाल में फ्री ट्रेड, कुछ भी, कोई भी, कुछ भी करिए, ट्रेड फ्री हो जाएगा। और अगर आप टेन थाउजेंड दे देते हैं तो आपको पूरे इंडिया में कहीं पर कुछ भी किसी भी तरीके का ट्रेड करने की फ्री सुविधा हो जाएगी। ये फर्रुख सियर का बहुत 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 बड़ा ही फॉल्ट था, क्योंकि इसके बाद से ब्रिटिशर ने इस फरमान को, इस दस्तक को, इसको दस्तक बोला जाता है, इस दस्तक को बहुत ही ज़्यादा मिसयूज़ किया और यही अल्टीमेटली रीज़न बना था बंगाल के डिक्लाइन का। बंगाल में जो नवाबशिप गई थी वो बेसिकली यही रीज़न था जिसके कारण से नवाबशिप चली गई और अल्टीमेटली जो बंगाल था वो British के ही पूरे कंट्रोल में आ गया, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में आ गया। अभी तक तो केवल इकोनॉमिक था। इसी कारण से जो ब्रिटिशर थे उन्होंने इस दस्तक को, इस फरमान को मैग्ना कार्टा कहा। इसी तरीके का मैग्ना कार्टा जो है ब्रिटिशर गोलकोंडा के भी किंग से रिसीव किए थे। तो अब क्या है, इनको अच्छा खासा पोजीशन हो गई थी ट्रेड को लेकर के इंडिया में। एक छोटा सा पार्ट और है, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, अराइवल ऑफ डेन के बारे में। अराइवल ऑफ डेन जो है बहुत ही छोटा सा है, 125 ईयर के लिए इंडिया में थे, लेकिन ये केवल थे, फिर भी नहीं थे। इसका मतलब क्या है, 1616 में ये लोग इंडिया में आ तो गए थे, इन्होंने अपनी फैक्ट्री एक तंजौर में लगा दी थी और तंजौर में लगाने के बाद अल्टीमेटली इन्होंने ये फील किया कि यार यहाँ कंपटीशन टू मच है, टू मच कंपटीशन, और टू मच कंपटीशन होने के कारण से ये लोग सर्वाइव नहीं कर पा रहे थे। सर्वाइव नहीं कर पा रहे थे तो इन्होंने क्या किया, एक फैक्ट्री और कोशिश किया लगाने की सेरामपुर में, बंगाल में, लेकिन उसके बाद से ये हुआ कि गिव अप कर दिया इन्होंने कि अब हम कुछ नहीं कर सकते हैं, let us get back from here, यहाँ से वापस चलते हैं। तो यहाँ से वापस चलने के लिए 1745 में इन्होंने सब कुछ British को बेच दिया और फिर घर को चल दिया। तो इस तरीके से जो होता है डेन की भी वापसी हो गई। तो हम लोगों ने British के बारे में पढ़ लिया, डेन के बारे में पढ़ लिया और Dutch के बारे में पढ़ लिया है। अब जरा आगे बढ़ते हैं और French को भी फटाफट देख ही लेते हैं, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, French को देख लेते हैं और हम लोग कर्नाटिक वॉर पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तो फिलहाल अगर बात करें French के बारे में तो देखिए French लोग जो थे वो बहुत लेट में आए थे, लेट में आए थे, इनका काम भी बहुत लेट था क्योंकि ये थोड़े से गवर्नमेंटल थे, सरकारी आदमी थे। लुई फोर्टीन के टाइम पीरियड में एक साहब थे जो मंत्री थे इनके और उनका नाम था कोलबर्ग। कोलबर्ग ने यह प्रपोज किया कि यार दुनिया भर के सब लोग जा रहे हैं इंडिया ईस्ट में जा रहे हैं और अपना ट्रेड कर रहे हैं, let us our company to be go there, हमारी जो कंपनी है उसको भी वहाँ पर भेजते हैं। कंपनी का नाम रखा गया था द इंड ओरिएंटल, इंड में दिस इज आई, ठीक है, इंड ओरिएंटल।
इन्होंने इसको भी ईस्ट में भेजा और यहाँ से कोशिश किया गया फर्स्ट ग्रुप के द्वारा पहले, लेकिन ये मेडागास्कर तक गए थे और वहाँ पर फेल हो गए। मेडागास्कर की क्लाइमेटिक कंडीशन, फॉरेस्ट, इसके कारण से अल्टीमेटली ये लोग फेल हो गए थे। पूरी दुनिया इंडिया के, this is suppose India, India के ईस्ट में जा रही थी, लेकिन इन्होंने कहा कि दुनिया ईस्ट में जा रही है, हम लोग वेस्ट में चलते हैं, तो मेडागास्कर गए थे लेकिन फेल हो गए थे। उसके बाद से इन्होंने लोगों ने सेकेंड ग्रुप आया और 1667 में under the leadership of Franco Caro and Mercara Surat पर जाकर के ये लोग कैप्चर कर लिए। कैप्चर इन द सेंस कि यहाँ पर जाकर के ट्रेड वेड करना शुरू कर दिया 1668 में। 1668 में British की पोजीशन बहुत स्ट्रांग थी, लेकिन खैर नए लोगों को भी ये लोग इन्वाइट ही एक तरीके से कर रहे थे, उन्होंने कहीं रेजिस्ट नहीं किया। 1669 में मरकारा ने गोलकोंडा के किंग से परमिशन लिया और अल्टीमेटली मसूलीपट्टनम में भी अपनी एक फैक्ट्री लगाई, जैसा कि दुनिया भर के सब लोगों ने कर रखा था। पोर्चुगीज़ ने भी किया, British ने भी किया, French ने भी किया, तो बस सब लोगों ने अपनी अपनी फैक्ट्री यहाँ पर लगा दी। दे लाहे एक साहब थे जो थोड़े से कह लीजिए कि बेवकूफ़ी कर गए यहाँ पर। इन्होंने क्या किया, संथामी एक एरिया है जो कि गोलकोंडा के ही राज्य में, गोलकोंडा के ही स्टेट में, गोलकोंडा के ही अंपायर में आता था, और डेलाहे ने इसको कैप्चर कर लिया और यहीं पर अपना शासन जमा लिया, अपना रूल करना शुरू कर दिया। गोलकोंडा के किंग, सीधी सी बात है, वो उसका दिमाग चक्कर खा ही जाएगा। दिमाग चक्कर खाने के बाद अल्टीमेटली French को इन्होंने वार्न किया कि ऐसा है, ऐसी गलती होनी नहीं चाहिए, ये बहुत गलत काम किया है तुम लोगों ने, और अल्टीमेटली जो है संथामी को Free कर दिया गया था। 1673 में, 1673 में अल्टीमेटली जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थे वो कंस्टिट्यूट किए गए और इसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है फ्रैंको मार्टिन बनाए गए, जिनका नाम याद रखना बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। मार्टिन जो होता है, ये जो फ्रैंको मार्टिन है, ये वेलिकोंडा के एरिया में गए थे। वेलिकोंडा भी है इसी गोलकोंडा के ही पार्ट में आता है। तो वेलिकोंडा के किंग के पास में गए थे और वहाँ पर ट्रेड के लिए थोड़ी सी ज़मीन मांग ली है कि भाई थोड़ी सी ज़मीन दे दो, हम भी लोग ट्रेड वेड कर लें, आए हैं तो। इनका जो मिनिस्टर था उसका नाम था शेर खान लोधी। शेर खान लोधी ने एक छोटा सा एरिया इनको गिफ्ट में दिया था और जिसका नाम आगे चल के पौंडीचेरी पड़ गया। पौंडीचेरी का नाम ऐसे नहीं पड़ा है, पौंडीचेरी का नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि इन्होंने पौंडीचेरी को अच्छा खासा चमकाया है, ब्यूटिफिकेशन इन्होंने की है और अपनी एक तरीके से कह लीजिए हेडक्वार्टर भी पौंडीचेरी को ही बना लिया था इन लोगों ने। 1674 में एक साहब थे जिनका नाम था शाइस्ता खान, जो कि बंगाल में थे और इन्होंने भी इनवाइट किया French को कि आओ भाई फैक्ट्री सेटअप करो। जिस तरीके से इब्राहिम खां, अजमुल्ला, इन लोगों ने British को बुलाया था, वैसे ही शाइस्ता खां ने French को बुलाया। French ने 1690 तक अपनी एक फैक्ट्री चंद्रनगर में इस्टेब्लिश कर ली थी और ये चंद्रनगर की फैक्ट्री ब्रिटिशर के लिए एक टेंशन का सूचक बन गया था, एक कहीं ना कहीं इनके फोरहेड पे क्वेश्चन मार्क लग गया था, ये लोग दुखी हो गए थे।
1693 के दौरान में जो Dutch हैं इन्होंने पौंडीचेरी पे अटैक किया। क्यों? सुंदर सिटी है, अटैक कर लेते हैं, हमारे पास भी हो जाएगा। अब जो ब्रिटिशर थे उन्होंने अपना बॉम्बे बसा रखा था, पौ-, अ, जो गोवा है वो बेसिकली पुडुचेरी ने बसा रखा था, Puducherry in the sense sorry Portuguese ने बसा रखा था, पौंडीचेरी बना लिया गया था इस French के द्वारा। तो अब बेचारे Dutch जो थे वो कह रहे थे यार हमारे पास कुछ है ही नहीं, तो हमारे पास नहीं है तो कोई बात नहीं, दूसरे का झटक देते हैं। तो इन्होंने क्या है कि पौंडीचेरी पर अटैक किया और जीत भी गए और French से स्नैच भी कर लिए। लेकिन फिर क्या हुआ, ये लोग तो ट्रेड करने आए थे, Dutch लोग ट्रेड करने आए थे, कहे हम लोग क्या करेंगे। अल्टीमेटली ट्रीटी ऑफ रिजविक हुई और यहाँ पर स्टैंड स्टिल, जो जहाँ पर है वहीं पर वापस, यानी कि जो पौंडीचेरी का एरिया था वापस से दे दिया गया था French को। 1606 में पौंडीचेरी एक बेस्ट सिटी के रूप में इमर्ज होकर के आई थी। उस समय के जो बॉम्बे, बंगाल या फिर मद्रास है, इन सब में पौंडीचेरी काफ़ी स्ट्रॉन्ग, काफ़ी ज़्यादा सुंदर निकल करके आई थी। 1720 का जो पीरियड था वो गोल्डन पीरियड ऑफ French कहा जाता है। 1721 इन लोगों ने मॉरिशस को कैप्चर कर लिया था। 25 में इन लोगों ने माहे को कैप्चर कर लिया और पौंडीचेरी की टेरिटरी बना दी थी। अल्टीमेटली 1739 में इन्होंने कराकल को भी कैप्चर कर लिया था। 1739 में एक और कांड हुआ था, नाम आप लोगों ने सुना होगा, नादिर शाह का इन्वेजन। नादिर शाह आया था और अल्टीमेटली जो पिकॉक थ्रोन है, कोहिनूर है, उसको लेकर के चला गया था अफगानिस्तान में। और इस तरीके से बेसिकली हमारे इस French की कहानी जो है वो ख़त्म होती है। French का डिक्लाइन क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें हम लोगों को पढ़नी है कर्नाटिक वॉर के दौरान में। तो कर्नाटिक वॉर हम लोग लेंगे अपने नेक्स्ट lecture में। बाकी यहाँ पर फिलहाल हम लोग स्टॉप कर रहे हैं। कोई दिक्कत होगी, कोई डाउट होगा तो ऑब्वियसली आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं ईमेल के थ्रू, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई, अ, टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करके अपने डाउट को आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा जो भी पीडीएफ है, जो ये मटेरियल है, you can access to this material after taking membership from this YouTube. YouTube पर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप मेंबरशिप ले सकते हैं। GS की मेंबरशिप लीजिएगा, वहाँ पर आपको वीडियो भी मिल जाएगा and from there you can watch that video and, uh, gain the information regarding the membership. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.